राज़त कोटे के मंतरी को सुशील मुदी का गरारा जवाब आरोप लगाने वालों पर करूँगा मानहारी का मुकदमा दर्ज मेरे और मेरी परिवार पर गलत आरोप लगाया जा रहा यदि आरोप प्रमानत हुए तो मैं दोरो संपती गिफ्ट में दे दूँगा तुमोंने कहा है कि जब मैं लालो यादव से नहीं डरा तो इन मंतरियों से क्या डरूँगा राज़त कोटे के मंतरी को सुशील मुदी का करारा जवाब दराज़र आपको बता दे कि बीदे दिनों मंतरी रामानंद यादव ने सुशील मुदी के काले संपतियों के खुलासे की बात कही थी उन्होंने कहा था कि मेरे और मेरे परिवार पर गलात आरूप लगाया जा रहा है बीदे दिनों जो बाते कही थी रामानंद यादव ने उसको लेकर सुशील मुदी ने आब आपना बयाग जो आरे किया है क्या कहा है जरा सुनिए पिछले दो दिनों से राष्टे जंतदल के अनेक बहुबली मंत्री मेरे उपर जूटा विबुन्याद मंगणंद आरूप लगा रहे हैं कि मैं पत्ना के खेतान मार्केट और लुदीपूर के मौल का मालिक हूँ या मेरे परिवार का इन दोनों संपतियों से कोई समंध है मैं साजनी के उसे बताना चाहूंगा कि इन दोनों प्रपटी का मेरे या मेरी परिवार से दूर दूर तक कोई समंध नहीं है विधान प्रशब में भी स्रीमती राबडी देवी जी ने ये मुझे पर आरूप लगाया था और उस दिन भी मैंने का था गिराबडी जी अगर आप प्रमानित कर दीजे रफ्ताब की सरकार है अगर आप प्रमानित कर दीजे कि इन दोनों संपतियों से मेरा किसी प्रकार का कोई समंध ये मेरे परिवार का तो में दोनों संपत्ति आपको गिफ्ट कर दूँगा जहां तक खेतान मार्केट का सवाल है यह तो लालू जी के कारेकाल में उन्हीं के प्रयास से इस चर्च की जमीन पर यह मार्केट का निमान हुआ था उसमें लालू जी ब्यार के मुख्मनती थे मैं तो विदायक था और जहां तक लोधीपूर के मौल का सवाल है उसे मेरा कोई संब्ध नहीं है कोई कौन बिल्डर है किसने पनाया मैं कुछ रही जानता हो अगर कोई जरा यह प्रमानित कर दे या कोई प्रमान भी लाकर दे जिससे यह प्रमानित हो यह पता चले कि मेरा या मेरे परिवार का कर दे तो मैं इसे लोगों पर माननी का मुकद्मा दैर करूंगा लालो जी मैं अगरी लोगों से ढड़ने वाला नहीं हूँ कर दो